आज की रेसिपी है kajukatli, सबकी फेवरेट, बच्चे हो या बड़ी सभी को बहुत पसंद आती है, मुंह में घुल जाने वाली। और अगर एक बार घर में ये डब्बा आ गया तो अगले दिन तो बचने का सवाल ही नहीं रहता। तो हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है पूजा, मेरे channel Food Moments At Home में आपका स्वागत है। आप सभी के दिवाली के ढेरों शुभकामनाएं। तो आज हम बनाएंगे kajukatli. आइए इसे देखते हैं कैसे बनाते हैं। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, वीडियो ज़रा भी अच्छे लगे तो लाइक ज़रूर करें। तो चलो बनाते हैं इसे। kajukatli बनाने के लिए सबसे पहले हमें काजू चाहिए। तो काजू हमने 250 ग्राम काजू लिया है। पहले हम सबसे पहले इसको धो देंगे क्योंकि इसके ऊपर डस्ट लगी रहती है, तो इसे अच्छे से वॉश कर देंगे। और आप इसे टुकड़े वाले काजू भी ले सकते हैं, दो टुकड़े वाले या उससे छोटे टुकड़े भी यूज़ करके बना सकते हैं, तब भी टेस्टी लगेंगे। और उसके बाद इसको धोने के बाद एक पानी से दो पानी से साफ़ कर देंगे और उसके बाद इसको साफ़ पानी में हम भिगा के रखेंगे एटलीस्ट तीन घंटे के लिए। ये देखिए हमने साफ़ कर दिया। अब इसमें ताज़ा पानी फिर से बिल्कुल साफ़ पानी डालेंगे और इसको तीन घंटे के लिए भिगा के रखेंगे। और थोड़ा सा इसमें दो तीन बूंदे चम्मच इसमें दूध की डाल देंगे। इससे क्या होगा, जो काजू है ना हमारा, वो मतलब इसकी वाइटनेस बनी रहेगी। तो इसको भिगाने रख देते हैं तीन घंटे के लिए। तो देखिए आफ्टर तीन घंटे बाद हम इसको चेक करेंगे। तो देखिए तीन घंटे हमारे काजू भीग गए। तो देखिए फूल के कितने ये मोटे हो गए, कितने साइज़ में ज़्यादा हो गए हैं, साइज़ भी बढ़ गया इनका। तो आइए इन्हें सबसे पहले हम मिक्सी में पीस लेते हैं। बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगी। और सबसे पहले इसको हम मिक्सी में ऐसे ही पीसेंगे, कोई पानी नहीं डालेंगे, कोई कुछ भी हम इसमें नहीं डालेंगे। इसको बस हमने पीसते जाना। थोड़ा सा मिक्सी को आप इसे रोक रोक के भी मिक्सी को चला के पीस सकते हैं ताकि इसका एक तेल हो या इसका जो गीलापन है वो ज़्यादा ना हो। देखिए कितने परफेक्ट ये इसकी जो मतलब पेस्ट बनके तैयार हुआ है। तो ऐसा ही हमें चाहिए, एकदम फाइन पेस्ट भी नहीं चाहिए, हल्का सा दरदरा हो। तो आइए अब इसके बाद क्या करेंगे, सबसे पहले इसमें हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे किसी कढ़ाई में। उसके बाद हम इसमें चीनी डालेंगे। इसको बनाने के लिए जितना हमने काजू लिया है उतनी हमने चीनी भी लेनी है। अगर आपको कम डालना है तो जैसे ढाई सौ ग्राम काजू है तो 200 ग्राम चीनी ले लीजिए। और उसके बाद हमने आधा घंटे तक इसी तरह से हमने इसको बिना गैस पे चढ़ाए इसी तरह से हमने इसको बहुत चलाते रहना। जो इसकी चीनी होगी हमने 80% तक हमने इसको गला लेना है क्योंकि हमने दाने वाले चीनी का यूज़ किया। आप यहाँ पे शुगर पाउडर बना सकते हैं घर पे चीनी से। उसके बाद इसको गैस पे रख लेना है और इसी तरह से चलाते रहना है। फिर से आपको आधा घंटे लगने वाले हैं, तो मतलब हाथों की खूब अच्छी एक्सरसाइज हो जाती है। तो इसी तरह से हमने इसको चलाना है। देखिए कलर भी इसका चेंज होने लग गया है।
इसकी पकने की निशानी है कि ये बर्तन से ऑटोमेटिक ही छूटने लग जाएगा। और अगर आप इसको चेक करना चाहते हैं थोड़ा सा पेस्ट आप ले लीजिए बर्तन में, उसको ठंडा करके चेक कर लीजिए। अगर बॉल बनने लग जाए तो इसका मतलब आपका मिक्सचर रेडी हो गया। तो देखिए हमारा भी यहाँ पे मिक्सचर रेडी हो गया, परफेक्ट। तो ये बर्तन से छूटने लग गया। तो इसको अब हम क्या करेंगे, इस तरह से ही थोड़ी देर तक हम इसको चलाएंगे इसी बर्तन में। उसके बाद इसको बटर पेपर लगा के और थोड़ा सा घी लगा के इसी तरह से इसको बटर पेपर पे डाल देंगे। इस मिक्सचर अभी थोड़ा गर्म है और इसको इसी तरह से हमने जैसे डो तैयार करते हैं, इसको पलट पलट के हमने इसको थोड़ा ठंडा भी करना है। हमने इसका एक डो तैयार करना है जैसे हम आटे का डो लगाते हैं। और उसके बाद हमने इसके एक रोटी बेल लेने पूरा डो की एक साथ, और इसके ऊपर हम चांदी वर्क लगा देंगे। तो इसी तरह से हम इसको लगा देंगे। उसके बाद हम क्या करेंगे, इसकी जो थिकनेस है वैसे रखना जैसे kajukatli होती है, मतलब उसकी साइज़ जो होता है पतला, वैसे ही हमने इसको रखना है। रोटी का साइज़ हमने वैसे ही बेलना है इसका। उसके बाद हम इस पर सारे चांदी वर्क लगा देंगे और उसको लगाने के बाद हम इसके जो साइड साइड एजेस है वो काट लेंगे। इसके बाद साइड से जो इसके एजेस हैं, एक्स्ट्रा पार्ट है, तो उसको हम काट लेंगे और इसको भी हम खाएंगे क्योंकि ये भी बर्फ़ी है। और देखिए किससे कम से कम इंग्रेडिएंट में ये बर्फ़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो बस इसी तरह से इसको बना लेना है और ये बहुत ही जल्दी मतलब सेट हो जाता है, इसमें टाइम नहीं लगता सेट होने में। तो देखिए कितनी ईजीली ये कट भी जा रही है। तो इसे पाँच दस मिनट में ये सेट हो जाती है। अगर आपका जो मिक्सचर अच्छे से बना है तो जल्दी से ये अच्छे से बन भी जाता है। तो देखिए इस तरह से हमने इसको डायमंड शेप में काट लेना है, जैसे हमने kajukatli होती है। कोई भी साइज़ आप इसको दे सकते हैं और बहुत ही ईजिली से निकल भी जा रहे हैं। देख लें कितनी परफेक्ट हमारी ये kajukatli बनके तैयार हुई है, बहुत ही अच्छी दिख रही है और बस बन भी गया कितनी आसानी से। इसी तरह से हम सारे kajukatli कर इसकी निकालेंगे। तो ये देखिए हमारे कितनी परफेक्ट kajukatli बनके तैयार हुई है। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताना। फिर मिलूंगी नई रेसिपी के साथ।